नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। विश्व कूटनीति में युद्ध एक भयावह शब्द है। हमारी आपकी जिंदगी में वह एक डरावना शब्द है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि युद्ध एक बार शुरू तो हो जाता है, लेकिन खत्म कहाँ, कब, कैसे होगा इसके बारे में किसी को पता नहीं। वह एक ऐसा चक्रव्यूह है जिससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है। आज अपने शो में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे यूक्रेन युद्ध की, क्योंकि जो आशंका है वह दिखा रही है कि यह युद्ध लगातार भयावह हो रहा है और अब खुलकर नेटो और रूस के बीच में यह युद्ध तय हो रहा है। और दूसरी चर्चा पेरू पे। लातिन अमेरिकी देश पेरू लगातार संकट झेल रहा है, लगातार जनता के ऊपर गोलियां चलाई जा रही हैं। आखिर क्यों और क्या पेरू बाहर निकल पाएगा? इन दोनों अहम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, यूक्रेन युद्ध को एक साल पूरे होने वाले हैं, 24 फरवरी को एक साल पूरे हो जाएंगे और इस बीच जिसका चर्चा आप करते रहे, इस प्रोग्राम में हम सब करते रहे, वह साफ दिखाई दे रहा है नेटो अब पूरी तरह से जमीन पर है, उसके देश टैंक सप्लाई कर रहे हैं, हथियार सप्लाई कर रहे हैं। और इसकी ताज़ा मिसाल जो दिखाई दी कि पोलैंड ने कहा कि वह जर्मनी के जो टैंक हैं वो मुहैया कराएगा। जर्मनी ने कहा हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम उसे ऑब्जेक्ट नहीं करेंगे। ये क्या दिखाई दे रहा है कि आने वाले दिनों में युद्ध और ज्यादा विनाशकारी होगा और ज्यादा मारक होगा, जिस तरह के असलहे, जिस तरह के वॉर वेपन्स इस्तेमाल होने जा रहे हैं?
देखिए, इसमें कोई दो कोई दो राय नहीं जो आप कह रही हैं कि नेटो की शक्ति इस वक्त आमने सामने रूस के साथ खड़ा खड़ा है, इस पर कोई दो राय नहीं है। बहुत दिन से हो रहा था, वो हम चर्चा भी कर रहे थे, उसकी हिमार्स हैं, हाइमार्स हैं, और भी अस्त्र है, आर्टिलरीज हैं, हवाइजर है, जो दूर मारक की तरह तो नहीं, दूर मारक की क्षमता नहीं रखते, पर लड़ाई में जो आपकी डायरेक्ट लड़ाई होती है उसमें ज़मीनी लड़ाई में वो शिरकत करते हैं, तो उसका अस्त्र तो आ ही रहा था नेटो देशों में।
क्षमता रखते हैं, क्षमता नहीं रखते, जमीनी लड़ाई जो है।
इस वक्त जो है कि जो मैं पहले चर्चा कर रहा था तो उस पर थोड़ा सा अगर नज़र डालें तो देखेंगे कि पहला लड़ाई जो यूक्रेन की हुई है, और यूक्रेन कम शक्तिशाली नहीं है मिलिट्री तौर पे, उसका यूरोप में दूसरा स्थान है। मिन्स्क अकॉर्ड 2014 के बाद उनकी सामरिक शक्ति, मिलिट्री ताकत जो है बढ़ाई गई है, उस पर काफ़ी शिरकत नेटो देशों की रही है और उसको नेटो का मेंबर नहीं पर सामने दस्ते में खड़े होने के लिए उसको तैयार किया नेटो ने पिछले आठ साल ये चल रहा था। और मर्केल, एंजेला मर्केल जो जर्मन चांसलर रह चुकी वो भी ये कह रही है, कह दिया है। और पहले भी हमने इसका जिसका चर्चा किया, Ukraine की प्रेसिडेंट जो थे उन्होंने भी ये कहा था कि तो हमारा चाल था। तो ये तैयारी था और इसके लिए सेना जो Ukraine की थी और उसकी जो मिलिट्री वेपन वेपनरी जो है, जो ताकत जो था, वो पुराने सोवियत संघ की मिलिट्री उसको अपग्रेड किया था Ukraine ने। तो ये लड़ाई में इस्तेमाल हुई थी और सेना ज़रूर Ukraine की रही कि लड़ाई की हथियार जो था इससे पूरा पूरी तैयारी थी सोवियत संघ के वक्त की Ukraine के पास जो रसद था उससे। वो करीब दो महीने में वो ख़त्म हो गया। इसके बाद ईस्टर्न यूरोप से ये बहुत सारे ऐसे चीज़ें मिलिट्री वेपनरी जो उनका ख़त्म हुआ था, Tanks को, आर्टिलरी वेपन्स जो है, शेल्स को, ये इस्तेमाल होने लगा। इसके साथ साथ जो आपने कहा नेटो की हाई मार्स और दूसरे वेपन्स भी इस पर शिरकत कराने के लिए, मुहैया कराने के लिए नेटो तैयार था और वो कर भी रहा था। पर फिर भी एक बहुत बड़ा रसद जो है, इसका बहुत बड़ा सामान, मिलिट्री सामान जो है ईस्टर्न यूरोप की पोलैंड, बाल्टिक कंट्रीज, दूसरे देशों से आ रहा था।
ईस्टर्न यूरोप से आ रहा था। हम्म।
अब वो भी खत्म हो गया तो दूसरा एक एक हिसाब से दूसरा जो कह, कहेंगे फेज था कि अब तीसरा स्तर पे जो आया है, तीसरा फेज में जो आया है, इसमें एक नया एक हिसाब से सैनिक ताकत का रसद जो आ रहा है इस वक्त नेटो देशों से, वो आमने सामने खड़े होने के लिए वो दिख रहा है इस वक्त।
चरण था या दूसरा फेज आप कहें अगर, हाँ तीसरा तीसरा युद्ध अब आप
और मुख्यतः उसमें यह है कि आर्म पर्सनल कैरियर जो टैंक नहीं है पर टैंक नुमा है, तो वो आ रहे हैं बहुत बड़े पैमाने पर ब्रैडलीज अमेरिका से। इसके बाद मर्डर्स आ रहे हैं, दूसरे और चीज़ें आ रहे हैं फ्रांस, जर्मनी वगैरह से। तो ये होने के बावजूद Ukraine का कहना यह है कि हम अगर अटैक करना चाहें रूसी सेनाओं पे, हमें Tanks चाहिए, और Tanks कहाँ से मिले? वो ब्रैडलीज वगैरह से काफ़ी नहीं है, हमें और भी चीज़ें चाहिए।
अमेरिका के इब्राहिम की भी बात है,
एब्राहम टैंक जो मेन बैटल टैंक अमेरिका के, उसकी बात हो रही है। और लियोपोल्ड टू बड़े पैमाने पे नेटो देशों के पास है, जो जर्मन टैंक है वो भी मेन बैटल टैंक है
जो भी पोलैंड सत्रह दे रहा है,
जो चौदह शायद दे रहा है। चैलेंजर Tanks ब्रिटेन को चौदह पंद्रह देने वाले देने वाले हैं। तो इनका कितना ट्रेनिंग होगा, कितना वक्त लगेगा उनको तैयार करने के लिए युद्ध के लिए, अलग बात है। पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि एक तीसरी आर्मी एक हिसाब के स्ट्राइक फोर्स नेटो इस वक्त देने के लिए तैयार है, हथियार देने के लिए, तीसरी स्ट्राइक फोर्स खड़ा करने के लिए Ukraine. तो Ukraine का डिफेंस मिनिस्टर पहले ही कह चुका है, हम लड़ाई कर रहे हैं, हम पसीना और खून गिरा रहे हैं, तो उनको पैसा और ये तो देना ही पड़ेगा।
और पैसा हमने देखा ही कि अमेरिका सहित तमाम देशों ने अपना बाकायदा बजट भी अनाउंस किया कि इतना पैसा देंगे।
हाँ, अभी 100 बिलियन डॉलर्स के अधिक पैसा उन्होंने मिलिट्री वेपन्स के नाम पे और दूसरे चीज़ों के नाम पे Ukraine को दिया हुआ है।
अगर आप देखें कितना मिलिट्री वेपन्स वहाँ से आया है, उसका अमाउंट जो है करीब 40 से 50 बिलियन डॉलर है। रूस की एनुअल बजट जो है सिर्फ 66 बिलियन डॉलर से बिलियन डॉलर से, तो ठीक है ना।
40 से 50 बिलियन डॉलर, मतलब इतने जीरो जो दिखाई दे रहे हैं वो तो बड़ा मुश्किल काम है गिनना उनको।
और कंपेयर कीजिए रूस की बजट से, रूस की एनुअल बजट, मिलिट्री बजट 66 बिलियन, छियासठ बिलियन डॉलर्स है। तो उसका लगभग पूरा अमाउंट जो है रूस का एनुअल बजट जो उसकी सेना की पूरी सेना की इस्तेमाल करने के लिए है, वो तो Ukraine में सिर्फ उसका 20 परसेंट ही उतारा है ज़मीन पे। उस उसके खिलाफ जो Ukraine का खर्चा हुआ है, सिर्फ नेटो की जो क्या कहेंगे देन है, नेटो ने जिन्होंने दिया है, वो ही 40 से 50 बिलियन डॉलर की रसद उनको मिल चुकी है।
रसद जब आप बोल रहे हैं इसका मतलब है कि हथियार,
हथियार, मैं इसकी इसको गिनती नहीं कर रहा हूं कि कितना मिलिट्री का सैलरी वो जो पे कर रहे हैं, वो ऑफिशियल मिलिट्री वेपन्स तो नहीं है, पर सैलरीज है, उसको सपोर्ट के लिए जो अस्पतालें, डॉक्टर्स, दवाई, ये सब मैं इसमें गिन नहीं रहा हूँ। सिर्फ मिलिट्री वेपनरी जो है वो 40 से 50 बिलियन डॉलर नेटो शक्तियों से आ चुका है, तो जो इस लड़ाई में इस्तेमाल हो रहा है। साउथ कोरिया, जापान का भी कुछ है, पर उसमें इतना गिन नहीं रहा हूँ मैं। तो ये सब देखते हुए ये लड़ाई एकदम साफ है कि नेटो और रूस के बीच में है। और यह जो है शुरुआत मैंने जो कहा था पहले, आपको याद होगा कि नेटो के ईस्टर्न मार्च जो है, फॉरवर्ड मार्च जो 2008 से शुरू होता है, पहले ही शुरू होता है, पर इसके बाद रूस की वार्निंग के खिलाफ भी ये मार्च बरकरार रहा।
जो ईस्टर्न फॉरवर्ड मार्च है उसका,
अब Ukraine और जॉर्जिया में आके 2008 में जॉर्जिया में इस वक्त जो Ukraine की लड़ाई है, ये दूसरा चरण है कि उसको रूस की इस मार्च को कैसे रोकना है, नेटो की ईस्टवर्ड मार्च। और यही जो क्या कहते हैं स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशंस के नाम से रूस ने किया शुरू किया, इसका मकसद यही है कि और आगे नहीं बढ़ सकता ये।
रूस ने जो शुरू किया,
इसको नेटो जो किया है कि हमारे बॉर्डर्स पे रोमानिया हो, पोलैंड में हो, ऐसे दूरगामी मिसाइल्स उसने वहाँ पर इस्टेब्लिश की है, इस तरह से Ukraine में भी करेगा, बाल्टिक्स में कर चुका है। तो ये हम और होने नहीं देंगे। और ख़ास तौर से Ukraine Ukraine इसीलिए भी खतरा है कि वो देश के अंदर रूसी जनता जो है उनकी हर राइट्स को छीनने के लिए उस लगातार कोशिश है और कर भी रहा था।
कि लंबे समय से कोशिश चल रही है।
तो वो रूस के अंदर एक बहुत बड़ा आक्रोश पैदा होता था कि उनकी एक बिरादरी है कि हमारे भाषा भाषी, हमारे एथनिक लोगों को जो Ukraine में है उनसे इस तरह से उन पर अटैक्स हो रहे हैं।
और इस लिहाज से जो ये Ukraine का जो मैप है ये भी काफी दिखा रहा है कि किस तरह से युद्ध चल रहा है, जो हम तक पहुंच रही हैं।
हाँ, युद्ध की अगर बातें देखें तो एक जो इलाका है बखमूत लेके जो बातचीत चल रही है, सोलेदार वहाँ पर गिर चुका है रूस की फौजों के सामने। बाखमूत उनको रोकना लग रहा है मुश्किल है, वो भी हमारे सूत्र नहीं।
अमरीकी के सूत्र भी ये कह रहे हैं कि बखमुत को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल है। पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो Ukraine के लिए है कि उनकी सेनाओं की संख्या, हताहत होने की संख्या बहुत ज़्यादा हो रहा है, ख़ास तौर से इन लड़ाइयों के। और अगर उसे 50 परसेंट
क्योंकि ये ठोस बिल्कुल ज़मीनी लड़ाइयाँ हैं जिसके बारे में अभी तक नेटो फोर्सेस भी उस तरह से लड़ाई नहीं करती रही हैं।
और 50 परसेंट करीब करीब उनकी सेनाएँ इस छोटा इलाका बखमुत सोलेदार इस इलाके में इस वक्त है। अगर ये हार जाते हैं तो संभावना यही है कि डॉनबास रीजन को रूस पूरी तरह से कब्जा कर पाएगा, क्योंकि ये लाइन टूटने के बाद शायद आसान हो जाएगा। मैंने पहले ही कहा कि हम मिलिट्री एक्सपर्ट नहीं है, इसीलिए हम बातचीत नहीं करेंगे।
एक्सपर्ट नहीं है। जी।
और दूसरे इलाका भी ज़ापोरिज़िया में भी बातचीत चल रही है कि वहाँ भी शायद रूसी सेनाएं आगे बढ़ेंगे। तो एक तो है जो बहुत पहले से बातचीत हो रही कि डीप फ्रीज जब होगा, विंटर की टेम्परेचर घटता है तो पूरा ज़मीन आइस हो जाता है, तो इसके बाद टैंक चलना आसान हो जाता है।
जी।
क्या इसके बाद रूस और जगहों पर अटैक करेगा नहीं, उसमें मैंने जो कहा पहले कि एक्सपर्ट ओपिनियन भविष्यवाणी नहीं करेंगे।
भविष्यवाणी और ये सब करना मुश्किल है। जी।
पर जो अभी दिख रहा है कि इस लड़ाई में जिस तरह की Ukraine की सेनाएं अपना वेपन्स इस्तेमाल नहीं कर पा रही, उनकी शेल्स अगर रूस छः शेल फायर करता वो एक फायर कर पाते, या सात करते तो एक एक कर पाते, खुद ही कह रहे हैं।
और रूस के पास भंडार है।
रूस के पास इस लड़ाई में लग रहा है कि उनकी आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग और जो शेल्स बनाना, वेपन्स बनाना वो बरकरार है, तो उस पर रिप्लेनिशमेंट की कोई दिक्कत नहीं है, जो कि Ukraine के लिए पड़ रहा है, क्योंकि अमेरिका, ब्रिटेन, ये सब जो देश हैं, फ्रांस, जर्मनी तो लड़ाई की नहीं है, ऐसे देशों भी वो छोटे लड़ाई के लिए तैयार है, लीबिया हो चाहे वो इराक हो, अफगानिस्तान करना है, तो ये कहते हैं कि इंसर्जेंसीज के खिलाफ लड़ाई करने के लिए तैयार है, अफ्रीका में हो, पर इस तरह से एक पीयर ग्रुप लगा कि पीयर देश, रूस की जिस तरह से ताकत है, चीन की जो ताकत है, उसके खिलाफ जो है लड़ने की क्या क्षमता है क्या, वो साफ दिखाई पड़ रहे, उसके लिए वो तैयार नहीं थे।
दूसरे इराक करना, अफगानिस्तान है। रूस, रूस, हाँ, रूस। जी। तो एक, हाँ।
इसीलिए कहा जा रहा है कि उनकी शेल्स वगैरह रिप्लेनिश करने में पाँच से दस साल लग जाएगा।
जी।
ये कह रहे हैं कि ड्रॉ डाउन कितना करेगा इस लड़ाई में, ये देखने की बात।
जी। इस पूरे परिदृश्य से एक अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति का एक बहुत बड़ा सवाल जो उभरता है कि मिसकैलकुलेशन हुआ कैसे, मतलब क्या गड़बड़ा गया? क्योंकि आप देखिए कि शुरू से चाहे अमेरिकी राष्ट्रपति हों जो बाइडन, वो जिस तरह से कह रहे थे कि बस रूस को यूं ख़त्म कर देंगे, ये सैंक्शंस लगाए हैं उन्होंने, आर्थिक सैंक्शन लगाए, बाकी सारी चीज़ें की, और अब रूस को निपटा दिया जाएगा। नेटो भी तकरीबन आश्वस्त था और सारी तैयारियां भी थीं उस तरफ से। तो ज़रा ये बताइए कि हिसाब किताब गड़बड़ाया कहाँ, मामला कहाँ गड़बड़ा गया? एक साल तक युद्ध चल रहा है, सारी शक्ति नेटो की लगी है, Ukraine की जमीन लगातार संघर्ष में है, लेकिन जो सारी भविष्यवाणियां इन लोगों ने की थी वैसा होता दिख तो नहीं रहा।
तो ये साफ है कि इनकी कैलकुलेशन जो थी कि ये लड़ाई तीन महीना के अंदर ख़त्म हो जाएगा क्योंकि रूस हथियार घेर देगा। रूस हथियार इसलिए घेर देगा कि उसकी इकोनॉमिक हालत बहुत ख़राब हो जाएगा और क्योंकि जो सैंक्शंस के वजह से और उनके ऊपर और भी जो कार्रवाई किया उन्होंने, बैंक्स में ट्रांजैक्शन नहीं हो सकते, उस पर दो मिनट बाद आऊँगा, पर ये सब स्टेप्स अगर लेंगे तो रूस की इकोनॉमी जो है एकदम विध्वस्त हो जाएगी और रूस हथियार घेर देगा।
जो आर्थिक सैंक्शंस इन्होंने लगाए,
साथ साथ उसके अंदर जो असंतोष पैदा होगा कि चीज़ें नहीं मिल रहा है, इसके लिए वो लोग जनता पुतिन को शायद स्वीकार नहीं करेंगे।
जिस तरह की खबरें भी दिखा रहे थे कि पुतिन के खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहे हैं,
प्रोटेस्ट चल रहा है, ये उनका था कि अंदरूनी प्रोटेस्ट और एक्सटर्नल सैंक्शंस और Ukraine की सेनाओं जो उन्होंने इतना आर्म्स वगैरह के तैयार की थी, उसके वजह से लड़ाई जल्दी नहीं, ज़्यादा नहीं चल सकता है और उस हथियार घेर देगा।
तैयार की थी,
मुख्यतः उनका फाइनेंशियल सैंक्शंस और इकोनॉमिक सैंक्शंस पर नज़र था। तो दो चीज़ उनकी मिसकैलकुलेशन रही। एक तो है कि दुनिया में नेटो देशों के अलावा आप देख सकते हैं मैप में फिर कि बहुत कम देश है जो उनकी इस सैंक्शंस पे शिरकत की है। नेटो देश है, यूरोपियन यूनियन शिरकत की है और Japan, South Korea, South Korea एक हिसाब से उन्हीं का कब्जे में है, तो ऐसे देशों ने की है। तो ये देखते हुए भारत तो किया नहीं है, चीन ने नहीं किया, अफ्रीका का कोई देश नहीं किया।
यहाँ तक कि भारत भी। जी।
ये अगर देखें तो एशिया और अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में कोई देश, अति लैटिन अमेरिका में एक देश है कोलंबिया, जो भी बदल गया इस वक्त। तो ये देखते हुए जो जिसको कहते तीसरी दुनिया जो हम कहते हैं, थर्ड वर्ल्ड जिसे कहते हैं, ग्लोबल साउथ जिसे कहते हैं, उसका कोई शिरकत इस पे नहीं है।
जी, मतलब जो सैंक्शंस लगाए उसको उन्होंने फॉलो नहीं किया, उनको उसको लागू नहीं किया उन्होंने अपने आप। रूस से रिश्ते खत्म नहीं किए, तेल और बाकी चीजें लेते रहे।
उन्होंने इनकार कर दिया लग क्या। दूसरी बात है कि रूस की इकोनॉमी की आधार है खुद अपने लिए उत्पादन करता है और प्राइमरी प्रोडक्शन की जो सामग्री है दुनिया में एक्सपोर्ट करता है, चाहे तेल हो, चाहे रेयर अर्थ्स हो, चाहे एल्यूमिनियम हो, बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है। और दूसरी बात है कि फर्टिलाइजर्स और खाद्यान्न, वीट वगैरह एक्सपोर्ट करते हैं, वीट बार्ली इसके एक्सपोर्ट करता है।
जी,
और उन पर 2008 से सैंक्शंस है, 2014 के बाद बड़े पैमाने पे सैंक्शंस लगी है, तो वो सैंक्शंस के लिए तैयार थे। उनका 300 बिलियन डॉलर तो उन्होंने रोक लिया था, रोक लिया क्या जब्त कर लिया था, फ्रीज कर लिया क्या जब्त कर लिया, वो तो बात की बात है।
फ्रीज कर लिया हम,
पर उसके बाद जो इन्होंने तेल एक्सपोर्ट किया है उससे करीब करीब उनको 100 से 200 बिलियन डॉलर पर लगता है उन्होंने वो रिकवर कर लिया है, क्योंकि तेल के दाम, गैस के दाम बढ़ गए।
बढ़ गए।
तो इसके बाद जो है उनके दैनंदिन जीवन नॉर्मल लाइफ की रोज़मर्रा का जो जीवन है उसमें लोगों को ख़ास कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
जो रोज़मर्रा का जो ज़िंदगी
ये है किसकी जिसके पास जो महंगी गाड़ियां हैं उसकी स्पेयर पार्ट्स मिलना मुश्किल हो रहा है, तो ये सब है, पर आम जनता पे इस पे कोई आंच ख़ास तौर से आया नहीं है रूस की जनता से।
रूस की जनता पे,
इसीलिए उसका जनप्रियता जो वो सोच रहे थे वो ख़त्म नहीं हुआ है, बल्कि और हम जो जानते हैं कि लड़ाई में ये जनप्रियता नेताओं का ख़त्म नहीं होता है, उनकी पॉपुलैरिटी ख़त्म अनफॉर्चुनेटली होता नहीं है लड़ाई में।
पुतिन की लोकप्रियता पे असर नहीं पड़ा। जी जी, बहुत दुखद है ये।
ये दुखद है दुनिया के लिए। और ये एक खतरनाक इसीलिए है कि जिस तरह से जंग का समर्थन यूरोप में है इसके पीछे ख़ास तौर से, ये जंग ख़त्म होते भी दिखता नहीं है, क्योंकि अगर जेलेंस्की को नए नए हथियार मिलेंगे और Ukraine के लोग अगर बनने के लिए तैयार हैं लड़ाई में, जो उनका भी एक नेशनलिज्म की जागरूकता दिख रहा दिख रहा है, तो ये लड़ाई चल सकते हैं और खतरनाक नज़रिए में खतरनाक स्थिति में पहुंच सकता है, क्योंकि दोनों के पास, अमेरिका के पास, रूस के पास नाभिकीय अस्त्र है, न्यूक्लियर न्यूक्लियर वेपन्स है।
भावना है राष्ट्रवाद की, आपके अर्थ है, न्यूक्लियर वेपन्स हैं,
तो ये सब देखते देखते हुए दुनिया के लिए अच्छी बात नहीं है। जंग खत्म करना ज़रूरी है। इतना हताहत हो रहा है, ये दुखद बात, बहुत बड़ी दुखद बात है, इसका खतरा दुनिया के लिए काफ़ी है। पर सवाल ये है कि एक तरफा ये युद्ध शांति नहीं होगा, खत्म नहीं हो सकता।
खत्म नहीं हो सकता।
Ukraine की जो नेता इस वक्त है ज़ेलेंस्की और उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं, युद्ध को चलाना चाहते हैं, उनको लगता है कि नेटो के अगर सामग्री आ जाएगा, अस्त्र आ जाएगा तो हम लड़ाई और चला सकते हैं, कभी ना कभी रशिया रशिया शायद रूस शायद हथियार घेर देगा।
और नेटो को भी लगता है कि इस बहाने उसकी पूरी की पूरी शक्ति कमजोर हो जाएगी।
शक्ति को कमज़ोर किया, शक्ति कमज़ोर किया जाए। तो दोनों लगता नहीं है, दोनों चीज़ देखते हुए लगता नहीं है युद्ध इस वक्त ख़त्म होने की स्थिति में है। अब लोग कहना शुरू किए, जिसको कहते हैं मिलिट्री एक्सपर्ट्स भी, वो कहना शुरू किए टेबल में तो आना पड़ेगा, नेगोशिएशन टेबल पे, पर ज़ेलेंस्की को मजबूत करने के बाद आना पड़ेगा इस टेबल पे। तो मजबूत करने की लड़ाई अगर चलेगी तो इससे लगता नहीं Ukraine मजबूत होगा, लगता ही कि कमज़ोर ही होगा। इसीलिए शांति की पदक्षेप करना लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, पर करे कौन? Who will bell the cat?
करे कौन, हम्म, बिल्ली के गले में कौन घंटी बांधेगा?
कौन बोलेगा कि घंटी बांधेगा कि इस वक्त शांति चाहिए, हम बीच बचाव करते हैं। और इस तरह से कोई इस वक्त जैसे तीसरी दुनिया की नॉन अलाइंड वर्ल्ड की जो एक कह हाँ अवधारणा थी उनकी, एक भा, ये भार भी थी, भार भी थी दुनिया की राजनीति में, वो अब दिखता नहीं है।
पूरी अवधारणा थी, शक्ति भी थी, बार्गेन करने की भी शक्ति थी,
अब सब जो है अपने देश के अपने हित में, राजनीतिक हित में, नैरो हित में बात करते हैं। इसीलिए इस तरह से क्रेडिबिलिटी किसी देश के नेताओं की भी नहीं है जो इस पे बीच बचाव कर सकते हैं।
जिसकी बात कोई सुने भी।
तो देख सकते हैं कि चाहे ये लूला हो, चाहे पोप हो, इनकी बात चल रही है, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है। तो नेटो के जब तक ये बात नहीं लगेगा कि हमें कमज़ोर रूस को करना संभव नहीं है, इक्वल मान के उसके साथ वार्ता करनी पड़ेगी, बातचीत करनी पड़ेगी। नेटो की ईस्टवर्ड मार्च मुख्य चीज़ है जिसके वजह से Ukraine की लड़ाई हो रही है।
सारा का सारा लड़ाई शुरू हुई है।
तो Ukraine इशू नहीं है, नेटो के ईस्टवर्ड मार्च और नेटो और रूस के बीच में क्या संबंध होंगे ये सवाल है। और ये यूरोप की सवाल है, ये अमेरिका रूस की सिर्फ सवाल नहीं है, ये यूरोप की सवाल है। ये कैसे होगा इसके हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी भी इसमें कोई खास परिवर्तन हमें नज़र नहीं आ।
नजर नहीं आ रहा और ये बहुत दुखद है निश्चित तौर
शायद तीसरा वेप जो आर्मी वो खड़ा कर रहे हैं उसका भी अगर खात्मा हो जाता तो शायद तब इस दोनों मुल्क जो है Ukraine और रूस और पीछे अमेरिका ये नेगोशिएटिंग टेबल पे आएगा। दुखद होगा लोगों के लिए, दुखद होगा जितने हताहत हो रहे हैं, जितने लोग Ukraine में मर रहे हैं, इसका तो कभी ना कभी तो इसका हिसाब हिसाब तो होना चाहिए।
जी। मूल्यांकन होगा ही, हिसाब होना चाहिए। जी।
तो ये बात।
अब एक छोटा सा सवाल लातिन अमेरिकी देश Peru के बारे में, जहाँ पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, लगातार स्थितियाँ बहुत तेजी से खराब हो रही हैं। हमने देखा कि एक नेता जो चुने गए, पेद्रो चुने गए, फिर उनके खिलाफ जिस तरह का पूरा मामला हुआ, अभी डायना वहाँ पर राष्ट्रपति बनी हुई हैं। इतने बड़े पैमाने पर जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके ऊपर हमला, किधर जा रहा है Peru?
सवाल तो सबके सामने है, जवाब भी मुझे लग रहा है कि Peru की जनता दे रही है कि ये जो क्या कहते हैं रिजीम चेंज की ऑपरेशन थी जिसपे Dina Boluarte जो कस्तियों की पार्टी के ही थी तो वो उधर चली गई, इसीलिए कस्तियों कमज़ोर पड़ गए।
जी।
तो इसके बाद उन्होंने घोषणा कर दी मैं प्रेसिडेंट हूँ, सब डिसॉल्व कर दिया, उसको गैर कानूनी करार दिया गया। तो ये इसको एक जो मैं पहले से जिक्र कर रहा हूँ एक लॉ फेयर की कानून का इस्तेमाल करके कैसे कू किया जा सकता है, ये अमेरिका की एक टैक्टिक रहा है लैटिन अमेरिका में, क्योंकि पहले की तरह मिलिट्री शासन, मिलिट्री कू कराना इस वक्त और संभव नहीं हो रहा है लैटिन अमेरिका में।
लातिन अमेरिकी देशों में।
इसीलिए चाहे ब्राज़ील हो, चाहे कस्तियों को हिसाब है, चाहे कर्शनर जो अर्जेंटीना की सवाल हो, सब जगह पे लॉ की इस्तेमाल हो रही है। पेड्रो कस्तियों को जिस तरह से हटाया, जिन्होंने उनकी जो समर्थन की थी वो उसको स्वीकारा नहीं है। वो कह रहे ठीक है आपने हटा दिया पर चुनाव कराइए।
अब चुनाव कराइए, चुनाव कराइए।
और इसके कोई जवाब डायना बुलिना के पास नहीं है, क्योंकि वो आई थी कस्तियों के साथ, एक नया सरकार बनाएंगे, नया पहलू शुरू करेंगे कह के। अब फिर उसी शक्तियों के पास अब आत्मसमर्पण करके जब आप प्रेसिडेंट, केयर टेकर प्रेसिडेंट बने हो तो उसके लिए दो साल क्यों, अब चुनाव कराइए। अब कह रहे दो साल बात करेंगे, दो साल क्यों, ये सवाल जनता के सामने है।
जी।
और इसीलिए लोग और देख ही सकते हैं कि जिस तरह से उनके ऊपर फायरिंग हुई, जो दृश्य है, तो लगता है जो एकदम आम लोगों को डराने के लिए ऐसे लोगों का मारा गया है बड़े पैमाने पे।
बहुत उत्तेजित है जनता, फायरिंग हुई है।
छोटा सा देश है, चार बिलियन की पॉपुलेशन है, जिस तरह से पचास साठ लोग मर रहे हैं, तो इन घटनाओं से वो साफ है कि लोगों का रोष, उसका जोश काफ़ी आगे है और उसको पे, Peru की जो उसके मिलिट्री ताकत जो है और जो एडमिनिस्ट्रेटिव ताकत है उसको क्रश नहीं कर पा रही है वक्त।
उसको क्रश नहीं कर पाएगी,
और ये लगता है और बड़ा स्वरूप लेने का संभावना रखता है। क्या इसमें गुड सेंस जिसे कहते हैं, अकल आए बुलीना को, डायना बुलीना को इस चीज़ पे कि इस वक्त इस आक्रोश को तभी ख़त्म हो सकता है जब चुनाव होगा। ये सवाल लोगों के सामने है, हमारे सामने भी है। आएगी नहीं आएगी या Peru इसी अराजकता के रास्ते पे चलेगा जिसमें केंद्र की जो लेजिटिमेसी वो ख़त्म हो जाता है, तो देश की सरकार की लेजिटिमेसी के लिए अच्छा नहीं है, देश की जनता के लिए भी लॉन्ग टर्म अच्छा नहीं।
ये लिए खराब है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि अंतर्राष्ट्रीय खबरें हमारे आपके जीवन को सीधे-सीधे प्रभावित करती हैं, लेकिन इसे हमें महसूस करने में समय लगता है। इसलिए इस कार्यक्रम में मैं आपसे अपील करना चाहती हूं कि आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की और लोगों तक पहुंचाइए कि दुनिया को देखने, दुनिया में जो घटनाएं चल रही हैं उन्हें देखने और समझने का सही नजरिया हो तो तस्वीर बदली हुई नजर आती है। शुक्रिया।